एक समय था जितने भी लोगों को फाइनेंशियल प्रॉब्लम आता था, या आपको मोरेटोरियम चाहिए थी, या आपको लोन के रिगार्डिंग किसी भी तरह से कोई भी परेशानी होती थी, रिकवरी एजेंट परेशान कर रहा है, बैंक मोरेटोरियम अप्लाई नहीं करने दे रहा, क्या वो तरीका होता है जिससे आप रिकवरी एजेंट से बच सकते थे? आपको किसी भी तरह का कोई भी लीगल परेशानी होती थी तो सबसे ज्यादा लोग इस चैनल को सर्च करते थे। ट्रस्टेबल चैनल था, ये सबसे पुराना चैनल है जिसके बारे में काफी ज्यादा डिस्कशन किए जाते थे। बाद में बहुत सारे लोग आए जिन्होंने एक अलग अलग हथकंडा अपना के कमेंट बॉक्स को क्वेश्चन उठा उठा के इसे किसी का भी एक मेन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है। उन्होंने सब्सक्राइबर तो काफी जीते क्योंकि अच्छे वर्डिंग के साथ, अच्छे प्रेजेंटेशन के साथ बहुत सारे लोगों को अच्छा लगता है, पर किसका फायदा हुआ? तो आज के वीडियो के बाद मेरा ये प्रयास रहेगा कि जितने भी लोग बैंकिंग टर्म से काफी ज्यादा परेशान हैं उनको ज्यादा से ज्यादा रिलीफ पहुंचाया जा सके। मैं हर वीडियो में एक टॉपिक के बारे में, एक केस के बारे में डिस्कस करूंगा जिससे आप लोगों के साथ ही जो घटा था, और आप लोग में से कोई भी अगर मुझसे बात करना चाहते हैं, अपने केस को डिस्कस करना चाहते हैं, आपके साथ परेशानी है, बैंक, एन बी एफ सी company किसी भी तरह से आपको अगर परेशान कर रहा है, स्क्रीन पर नंबर होगा, आप डिस्कस कर सकते हो। और आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही नहीं, मैं पूरा उपाय बताऊंगा कि आपके लिए बेस्ट उपाय क्या होगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज सुबह में मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे फोन किया था। जितने भी लोग लोन के रिगार्डिंग परेशान, इस वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, ये चीज आपके साथ भी होगा और आपने भी कहीं ना कहीं फेस किया होगा। उनका personal loan था, इस चीज को मेंशन कीजिएगा, उनका personal loan था। अब वो पैसे नहीं दे पा रहे, उनके पास जॉब नहीं है, अब वो पैसे नहीं दे पा रहे। और यहाँ पे रिकवरी एजेंट कंटिन्यू उन्हें परेशान कर रहा है कि अगर आप पैसे नहीं दोगे तो हम आपके घर आएंगे, आपके सामान को बेच देंगे और आप जहां पे जॉब कर रहे हो वहां पे हल्ला करेंगे, आपके पड़ोसी को तंग करेंगे। और दिन में कम से कम सौ से दो सौ बार उन्हें कॉल किया जाता है। ऐसी परिस्थिति अगर किसी के भी साथ आता है, अगर रिकवरी एजेंट आए और वो उनका क्या स्टेप था कि वो रिकवरी एजेंट को अप्रोच करते हैं कि हमें लोन सेटलमेंट कराना है। तो इस वीडियो में आपको हम दो चीज में बताऊंगा कि सबसे पहले अगर कोई भी रिकवरी डिपार्टमेंट या रिकवरी एजेंट इस तरह से आपके साथ बिहेव कर रहा है, कंटिन्यू फोन कर रहा है, आपको टॉर्चर कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है, और आप इस लोन को सेटल डाउन करवाना चाहते हैं या लोन से कोई भी रिलीफ चाहते हैं, तो कभी भी रिकवरी एजेंट से आपको बात नहीं करना है। किससे बात करना है, अगर रिकवरी एजेंट इस तरह से परेशान कर रहा है तो आपको क्या कदम लेना है, इसके बारे में बताएंगे। देखिए, अगर आपने किसी भी तरह से अनसिक्योर लोन लिया है तो किसी रिकवरी एजेंट के पास ये राइट्स नहीं होता कि आपके घर को बेच देगा, प्रॉपर्टी बेच देगा, सामान बेच देगा, किसी भी तरह से इंफॉर्मेशन लेने का और दो सौ तीन सौ बार आपको फोन करने का। आपका घर में कोई भी सामान है तभी बेचा जा सकता है या तभी उसको निकाला जा सकता है। आपने अगर सिक्योर लोन लिया है, अगर उस सिक्योरिटी में वो लोन नहीं फुलफिल करता तो कोई भी प्रॉपर्टी, आपके घर के किसी भी सामान को कोई भी रिकवरी एजेंट नहीं छू सकता। ये सिर्फ आपको डराने के लिए। अगर पुलिस का धमकी दे रहा है तो इस पे भी कोई काम नहीं होगा। अब सबसे पहले अगर रिकवरी एजेंट इस तरह से अगर आपके साथ बिहेव करे तो आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले अगर वो कॉल करता है तो प्रयास ये करें कि उनसे बात करने के दौरान आप उस कॉल को रिकॉर्ड करें और उनसे ये बुलवाने की कोशिश करें कि आप किस बैंक से हो। अगर एच डी एफ सी से हो तो उन्हें प्रयास कीजिएगा कि आप कौन बैंक से बोल रहे हो, कहाँ से बोल रहे हो।
आप किस बैंक के अगेंस्ट में आपने कॉल किया है। इससे अगर वो रिकवरी एजेंट अगर उस बैंक का नाम मेंशन करता है तो जब आप कंप्लेन करोगे तो उस बैंक पे कंप्लेन कर पाओगे। अगर उसके अलावा अगर आप लीगली आरबीआई को कंप्लेन करना चाहते हो तो आरबीआई का जो ऑफिशियल साइट है जो रिकवरी एजेंट के अगेंस्ट में मेल को एक्सेप्ट करता है, उस पर कार्रवाई करता है, उसके बारे में सचेत के बारे में डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक में डाल दूंगा, आप चाहो तो वहां पे जाके उनके पोर्टल पे उनके खिलाफ रजिस्टर कर पाओगे। अब यहाँ पे बहुत जरूरी होता है कि जब रिकवरी एजेंट से आप लोग बात करते हो कि आप मुझे लोन को सेटल करा दो, ये सबसे बड़ी गलती करते हो। रिकवरी एजेंट अगर आपको बोलता है कि आप इस महीने दे दो, हम अगले महीने सेटल करा दें, वो सबसे बड़ा झूठ बोलता है। रिकवरी एजेंट को हर महीने एक चार्ट मिलता है कि इस महीने का अगर आपने इतना कलेक्शन करा दिया तो आपका सैलरी आएगा, तो वो आपका लोन सेटल कराने का पावर ही नहीं रखता ना ब्रांच मैनेजर रखता है। कभी भी आपको अगर लोन सेटलमेंट के बारे में अगर बात करना है तो अपने रीजनल ब्रांच मैनेजर से बात करें, रीजन ब्रांच मैनेजर से बात करें, तभी जाके आपको लोन में किसी भी तरह से किसी भी पोजीशन पर रियायत मिलेगा। अगर इनके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है तो सबसे पहले इन्हें क्या करना चाहिए था, इन्हें रिकवरी डिपार्टमेंट में कंप्लेन करना चाहिए था सचेत पे, जैसे मैंने कि आपको बताया। अगर सेटलमेंट कराना है तो सेटलमेंट कराने के लिए रीजन मैनेजर से बात करना चाहिए। और इसमें क्या हो सकता है, इसमें कोई भी बैंक एन बी एफ सी company इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता। ये अगर पैसे नहीं देते, अगर कोई भी कंप्लेन करे तो उनका वॉइस रिकॉर्ड कीजिए और कंप्लेन कीजिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही था। जय हिंद, वंदे मातरम।